अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. मेरा नाम Dr.HirraAlavi है, मैं एक कंसल्टेंट प्लास्टिक सर्जन हूँ और लाहौर में प्रैक्टिस करती हूँ। हम फेस की anti aging के बारे में तो बहुत बात करते हैं और चेहरे के ऊपर काफ़ी सारी चीज़ें भी ऐसी लगाते हैं जिसकी वजह से हमारी स्किन अच्छी रहती है एंड यूथफुल रहती है, लेकिन हम अक्सर हाथों को भूल जाते हैं। सो, मेरे पास अक्सर क्वेरीज आती हैं जिसमें लोग मुझसे पूछते हैं कि हाथों की anti aging skin care routine क्या हो सकती है। तो आज हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे कि हम अपने हाथों का कैसे ख्याल रख सकते हैं और कैसे उनको नरम मुलायम एंड यूथफुल रख सकते हैं। So let's jump into the video. चेहरे की तरह हमारे हाथ भी एक expose part of our body होते हैं जो कि एनवायरनमेंट के साथ डायरेक्टली इन कांटेक्ट आ रहे होते हैं, तो इसकी वजह से उसके ऊपर भी एनवायरनमेंट का इफेक्ट आता है और एजिंग होती है। So ageing is a normal process. ऐसी कोई बात नहीं है कि मैं ये कहने की कोशिश करती हूँ कि एजिंग कोई बुरी चीज़ है या अगर आपकी एजिंग आ रही है तो ये एक नेगेटिव बात है, ऐसी बात नहीं है। बट द थिंग इज़ कि हम उस अपने हाथों का इतना ख्याल रख सकते हैं कि हम उन्हें मैक्सिमम अरसे तक अच्छा रख सकें। सो, सबसे पहली चीज़ और सबसे सिंपल चीज़ जो मैं आपको कहूँगी, जो रेकमेंड करूँगी, that is using a moisturizer. हम जब भी फेस वॉश करते हैं हम उसके बाद Moisturizer यूज़ करते हैं, लेकिन हम हाथों पर अक्सर भूल जाते हैं। सो Moisturizer ये नहीं है कि आपने हर दफ़ा हाथ वॉश करने के बाद यूज़ करना है, बिकॉज हाथ दिन में काफ़ी दफ़ा वॉश किए जाते हैं, but at least twice a day and specifically जब आप रात को अपनी सारी skincare routine कर लें तो फिर हाथों के ऊपर भी कोई भी Moisturizer जो आप यूज़ करते हैं, मैं किसी भी Moisturizer का नाम नहीं लूँगी, ना कोई महंगा ना कोई सस्ता, whatever moisturizer that you have, तो आप उसको अपने हाथों पर लगाएं and then you go to sleep. And दिन में भी आपने एक दफ़ा इस तरह से लगाना है। इसकी वजह से uh, जो स्किन के अंदर से मॉइस्चर चला जाता है या बार बार हाथ धोने की वजह से जो ड्राइनेस आ जाती है वो कम हो जाती है। दूसरी बात यह है कि हमारी स्किन को जो बिल्ड करी होती है जो चीज़, दैट इज़ कोलेजन, तो एज के साथ साथ वो कोलेजन कम होने लग जाती है। हर जगह से बॉडी की कम होती है तो हाथों से भी कम हो जाती है, तो स्किन की थिनिंग होने लग जाती है और वहाँ wrinkles आने लग जाते हैं, वेन्स प्रोमिनेंट होने लग जाती हैं। सो, सबसे इंपॉर्टेंट थिंग जो कि आपने करनी है दैट इज़ अ Moisturizer, जिसकी वजह से वो सारा मॉइस्चर जब वापस आता है तो वो हाथों को इम्प्रूव करता है। दूसरी चीज़ जो आपने करनी है दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, जो कि मैं हर जगह बात करती हूँ, and that is a sunscreen. अब सनस्क्रीन सिर्फ फेस के ऊपर लगानी ज़रूरी नहीं है, ये हाथों पे लगानी भी उतनी ही ज़रूरी है, बिकॉज हाथ भी सूरज से बहुत ज़्यादा एक्सपोज होते हैं। सो, अक्सर लोगों को ऐसे कमेंट्स मिल रहे होते हैं कि आपका चेहरा तो बहुत साफ़ है लेकिन आपके हाथ बहुत डार्क हैं, तो क्या आप चेहरे पर कुछ लगाती हैं? तो द पॉइंट इज़ कि लोग अक्सर कोई चेहरे के ऊपर कोई वाइटनिंग चीज़ नहीं यूज़ कर रहे होते हैं, लेकिन क्योंकि वो चेहरे की ज़्यादा केयर कर रहे होते हैं, उस पर सनस्क्रीन यूज़ कर रहे होते हैं, बाकी skincare कर रहे होते हैं और हाथों पे नहीं कर रहे होते हैं, तो हाथों पे डलनेस आ जाती है, डार्कनेस आ जाती है। So sunscreen is very important. अब उसमें एक हैक जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ वो ये है कि जब आप फेस के ऊपर सनस्क्रीन लगाते हैं दिन में सुबह बाहर जाने से पहले, so what you can do is कि आपके हाथ पे जितनी सनस्क्रीन एक्स्ट्रा बच गई है वो आप ऑल ओवर यहाँ पे दोनों हाथों पे लगा लें।
और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ ये हो सकती है कि hands की जो सामने की साइड होती है उसको इतनी ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन ये जो बैक होती है इसकी स्किन को ज़्यादा ज़रूरत होती है क्योंकि इसी पे एजिंग जल्दी आती है। So what you can do is कि जब आप सुबह सनस्क्रीन यूज़ करते हैं चेहरे के लिए तो आप सनस्क्रीन को बैक ऑफ हैंड पे निकालें और जब आप उसको चेहरे पर लगा लें तो बाकी जितनी भी सनस्क्रीन है उसको आप हाथों पर रब कर दें। And the second thing can be कि आप सनस्क्रीन सेपरेटली भी हाथों पर लगा सकते हैं। एंड यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको कोई महंगी सनस्क्रीन लेने की ज़रूरत नहीं होती है। uh, वैसे तो मैं चेहरे के लिए भी आपको यही रिकमेंड करती हूँ कि जो सनस्क्रीन आप ले सकते हैं आप वही यूज़ करें, but for the hands specifically आप इसमें आ, कम एक्सपेंसिव वाली सनस्क्रीन यूज़ कर सकते हैं आ, जो कि आप बहुत रेगुलरली ताकि उसको यूज़ करें और आप उसको स्किप ना करें। The third important thing is कि जब आप घर से बाहर निकलते हैं, चाहे आप बाइक पर जाते हैं या आप गाड़ी पर जाते हैं, तो you can wear the protective gloves. अब गर्मियों में ऑब्वियसली थोड़ा सा पहनना मुश्किल होता है, लेकिन पतले ग्लव्स आते हैं तो वो अगर आप दोनों हाथों पे पहन लें और उसके बाद ड्राइव करें तो बहुत ज़्यादा फ़र्क आता है, क्योंकि आप चाहे फुल स्लीव्स भी पहन लें लेकिन हाथ हमेशा एक्सपोज्ड होते हैं। सो आपने हाथों के ऊपर वो ग्लव्स पहन लेने हैं जिसकी वजह से आप सूरज से प्रोटेक्टेड रहते हैं। अगर आप hands की skincare को थोड़ा सा और ज़्यादा आगे लेके जाना चाहते हैं या लेवल अप करना चाहते हैं तो what you can do is use the urea creams on your hands. अब यूरिया क्रीम्स जो होती हैं वो ड्राइनेस को भी टैकल करती हैं, वो कोलेजन स्टिमुलेशन भी करती हैं, वो आपकी स्किन को बहुत यूजफुल बनाती हैं। So what you can do is कि आप उसको रात में एक दफ़ा यूज़ करें, आप एक थिक सी लेयर लगाएं हाथों के ऊपर और उसके बाद आप सो सकते हैं। सो ये आपकी स्किन के मॉइस्चर को रिप्लेनिश करेगी और आपकी स्किन को ज़्यादा अच्छा बनाएगी। अब अगर आपके हाथों के ऊपर wrinkles आ गए हैं या झुर्रियाँ आ गई हैं तो फिर उसके लिए या स्किन की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए, और स्पेसिफिकली हम पाकिस्तानियों के अंदर जो स्किन टाइप है उसके अंदर हमारे हाथों पे सन स्पॉट्स नहीं आते हैं, हम जनरलाइज डार्कनिंग होती है हमारे हाथों की जब भी सूरज से एक्सपोजर होता है। लेकिन अगर आपका लाइटर स्किन टोन है और आपके हाथों के ऊपर भी सन स्पॉट्स आ गए हैं तो आप उसके ऊपर एडापलीन जेल यूज़ कर सकते हैं जो कि आपने रात में यूज़ करनी होती है और हर रोज़ आपने यूज़ करनी है। And with consistent use of about six to eight weeks आपको उनको सन स्पॉट्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस नज़र आने लग जाता है। सो वो भी आप यूज़ करके अपने हाथों के ऊपर एक तो स्किन की क्वालिटी उसमें थोड़ी बहुत इंप्रूव होती है और दूसरी बात यह है कि उसके ऊपर जितनी डिस्कलरेशन आई होती है या हाइपर पिगमेंटेशन आई होती है तो वो उसके साथ ठीक हो जाती है। Now coming to the last point कि ये सारी skincare आपने कर ली है लेकिन अभी भी आपको लगता है कि स्किन की थिनिंग है या स्किन के ऊपर wrinkles हैं जो कि ऑनेस्टली एक दफ़ा आ जाते हैं तो फिर वो क्रीम्स वगैरह से ठीक नहीं होते हैं। दो इम्प्रूवमेंट आती है लेकिन हंड्रेड परसेंट ठीक नहीं होता है, या फिर आपकी वेन्स प्रोमिनेंट हो गई हैं। So what we as plastic surgeon can offer you is the fat grafting. मैं इसके ऊपर जितनी बात करूँ उतनी कम है, मुझे बहुत पसंद है ये प्रोसीजर। इसमें ये होता है कि हम आपके ही जिस्म के किसी और हिस्से से, जैसे पेट से या थाई से या बटक से या लोअर बैक से हम थोड़ी सी फ़ैट लेते हैं और उसको प्रोसेस करके आपके हाथ के अंदर डालते हैं तो वो जो वेन्स की अपीयरेंस है वो भी ठीक हो जाती है और जो आपकी झुर्रियाँ हैं हाथों के ऊपर वो भी इम्प्रूव हो जाते हैं और उससे एक बहुत ही यूथफुल से प्लम से hands हो जाते हैं। So I like this procedure a lot. अगर आप इसको नेक्स्ट लेवल पे लेकर जाना चाहते हैं तो you can get this procedure because हाथों पे एजिंग हमेशा फेस से पहले होती है एंड आपके हाथ आपकी रियल एज जल्दी दिखाना शुरू कर देते हैं। So again saying there is nothing wrong with ageing, there is nothing wrong with being okay with who you are, but अगर आप उसको करना चाहते हैं तो ये एक प्रोसीजर अवेलेबल होता है। इस प्रोसीजर से इमीडिएटली भी हाथों के अंदर इंप्रूवमेंट आती है, लेकिन जैसे जैसे टाइम गुजरता है for the next two and three months ये स्किन की रिजुविनेशन भी कराती है, उसकी डिस्कलरेशन को भी ठीक करती है, fine lines को भी आहिस्ता आहिस्ता मज़ीद इंप्रूव करती जाती है, स्किन की क्वालिटी को इंप्रूव करती जाती है। So it is a highly highly recommended procedure from my side. So yeah ये हो गई हाथों के skincare routine जिसमें आपको बहुत ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप मिनिमम पे रखना चाहते हैं तो there are only two requirements, one is a moisturizer and the second is a sunscreen. उसके ऊपर बाकी जितनी चीज़ें हैं वो आप जितना ज़्यादा केयर करना चाहते हैं आप वो ऊपर ऐड करते जा सकते हैं। That is it for the video. अगर आपके कोई कमेंट्स एंड सजेशंस हैं तो मुझसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा, और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके पसंद के टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊं तो वो भी मुझे ज़रूर बताइएगा। I try to make a video on that. Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।